Hi everyone, welcome back to the channel. सभी लोग कॉलेज में जा चुके होंगे और सभी लोगों ने admission ले भी लिया होगा। तो फिलहाल इस वीडियो में हम बात करने वाले कि अगर आपने पौड़ी गढ़वाल में पहले admission लिया था, अब आप किसी भी दूसरे कॉलेज में admission ले चुके हैं, तो हम कैसे वहाँ पर FEE refund का पूरा PROCESS देखते हैं इसमें कि कैसे आप FEE refund कर सकते हैं और अपनी फ़ीस कॉलेज से वापस ले सकते हैं और जहाँ पे आपने नया admission लिया है वहाँ पर आप admission ले पाएँ, राइट। सो यहाँ पर हम पहले बात करते हैं कि क्या क्या PROCESS होने वाला है। तो यहाँ पर लिखा है कि ये आपके आपके इंस्ट्रक्शंस फॉलो करने होंगे। ये आपको कहाँ मिलेगा? ये आपको कॉलेज की वेबसाइट पर जाएंगे जब आप, तो आपको कॉलेज की वेबसाइट पर पहला ही नोटिफिकेशन मिल जाएगा तीस तारीख को, मतलब ये आज ही के दिन अपलोड हुआ है FEE REFUND FORM, राइट। तो यहाँ पर क्या है, सबसे पहले आपको ये जब आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पर पहुँचेंगे। यहाँ पर आपको देखना है please download this fee receipt form. आपको ये पहले डाउनलोड करना होगा। ये डाउनलोड करने के लिए ये इसको हम खोलते हैं, पहले देख लेते हैं इसमें क्या क्या है। तो यहाँ पर आप हम खोलते हैं इसको, ये खुल गया और ये दिखा है कि name of candidate, name, father name, J roll number आपका, डेट ऑफ admission आपने किस दिन रिपोर्टिंग की थी वो आपका जो आपका रिपोर्टिंग फॉर्म होगा उसमें होगा, ब्रांच अलॉटेड, कोर्स एंड आपका एड्रेस पूरा, पिन कोड। अब candidate own account number, candidate का अपना अकाउंट नंबर जो आपका उसका अपना आपका अपना अकाउंट होगा उससे, name of bank, IFSC code and branch place, कहाँ पर वो ब्रांच है। इसके साथ क्या फिक्स करना है, कॉपी ऑफ admission लेटर। आपका admission लेटर मिला था ना आपको जब आप वहाँ पर काउंसलिंग करवाए थे तो आपको admission लेटर मिला था, तो आपको admission लेटर यहाँ पर लगाना होगा। अगर दोबारा आपको स्पोर्ट में ब्रांच अपग्रेड हुई है तो उसका भी दोनों आपको लेटर लगाकर साइन अप। और तीसरा आपको जो फीस चलान निकला होगा, अगर हाँ अगर आपने फीस चलान कैसे निकलता है आपको वो वीडियो नहीं पता तो आप I card में लिंक आ रहा होगा, ये जो चैनल पर प्रीवियस वीडियो तो वहाँ से आप कैसे फ़ी चलान डाउनलोड करेंगे आपको वो पता लग जाएगा। मैंने उसे पूरा PROCESS बताया अपना फ़ी चलान डाउनलोड करके। ये तीन चीज़ें आपको लगाकर अपने साइन कर कर, एक तो ये अब हम रखना है और दूसरा लिंक ये कि आपको ये इस लिंक पर अपलोड करना होगा। ये आपको get it print and fill this upload form, ये यहाँ पर सो ये फॉर्म खोलते हैं तो ये क्या क्या फॉर्म रिक्वायर होंगे वो यहाँ पर हमें बता देगा। सबसे पहले अपनी ईमेल जो कि कॉलेज में होगी वही वाली, कैंडिडेट नेम, फादर नेम, आपका आधार नंबर, देन आपका JEE roll number, then date of admission आपका आपके रिपोर्टिंग लेटर पर होगी, कोर्स अलॉटेड आपका कौन सा बी टेक, एम टेक या एम सी ए, देन आपका ब्रांच अलॉटेड, देन आपका postal current address, pin code, आपका अपना अकाउंट नंबर, जो आपका ये अकाउंट नंबर आपका अपना ही होना चाहिए, तो आप किसी भी बैंक का अपना अकाउंट होना चाहिए, अपना account number, name of bank, IFSC code, branch name और कॉपी ऑफ admission लेटर। यहाँ पर जो आपका admission लेटर मिला होगा ना लेटेस्ट वाला वो लगा देना। कॉपी ऑफ फी रिसिप्ट नहीं डाउनलोड करने का पता तो लास्ट वीडियो देख सकते हैं आप। आपकी फर्स्ट आपकी जो अपनी वो होती है ना पासबुक, बैंक की पासबुक, उसका फर्स्ट पेज आपको यहाँ पर लगाना होगा। And then fee refund form जो हमने अभी इस यहाँ पर इस वाले देखा, ये वाला फॉर्म आपको लगाना होगा। इस इसकी जब आप पीडीएफ बनाएंगे इसके साथ ये तीन चीज़ें और लगानी है आपको, फिर आप सबमिट करना, देन आपका वो सही होगा, राइट। तो इसको यहाँ से लगाकर हम यहाँ पर अपना सबमिट कर देंगे। तो इस तरह से हमारा ये पूरा FEE REFUND FORM submit हो जाएगा।
तो आई होप आपको पूरा PROCESS पता चल चुका होगा कि कैसे आपको FEE REFUND करनी है। और अगर कोई भी डाउट हो तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में कमेंट कर देना। और अगर आप, आप जो भी नए टॉपिक्स पर वीडियो चाहते हैं तो उनको ज़रूर कमेंट करना ना भूलना, क्योंकि मैं पता लगेगा मेरे को वीडियो तो मैं उन टॉपिक्स पर मोर बेटर कंटेंट ले पाऊँगा आपके लिए। लाइक अभी हमने लास्ट वीडियो डाली थी कि how this when senior talks junior, तो एस जे टॉक्स, आपने उस पर काफ़ी ढेर सारा प्यार था, प्यार दिया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आप सभी अब कॉलेज में जा ही चुके हैं तो आप पंतनगर दोहारा मतलब पौड़ी गढ़वाल को छोड़कर सभी कॉलेजेस में अपने, तो आप सभी को ढेर सारा मेरी तरफ से प्यार और विशेष। आप अपना कॉलेज एंजॉय करें, पूरी कॉलेज लाइफ एंजॉय करें। और थोड़ी सी गोविंद वल्लभ पंत वालों के लिए कोई नहीं, धीरज रखो, फरवरी में सब कुछ कोरोना ठीक रहा तो फरवरी में आपके कॉलेज मतलब हमारे कॉलेज भी खुल जाएंगे। तब तक के लिए चैनल सब्सक्राइब, वीडियो लाइक और जो भी आपको नए टॉपिक्स पर वीडियो चाहिए वो डिस्क्रिप्शन में कमेंट, एंड इसके बारे में भी अगर कोई डाउट है आपको इस वीडियो के, वो भी आप जरूर नीचे कमेंट कर देना। तब तक के लिए bye bye, take care and have a good day.